Jai Hind साथियों, स्वागत है आप सभी को अपने YouTube channel Freeknowledge1998 पर। साथियों, आपके लिए बहुत ही बुरी खबर है, आपका जो 30 मई का जो पेपर होने वाला था वो कैंसिल कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जिन जिन लोगों का जो 30 मई का जो पेपर होने वाला था, सोल्जर रेडी का, क्लर्क का और जो ट्रेडमैन का था, उसका जो पेपर होने वाला था पोस्टपोन कर दिया गया है। उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको indian army की वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा और आप भी अपने मोबाइल पर इसको देख सकते हो कि इसका जो नोटिफिकेशन आया है indian army की वेबसाइट पर वो कैसे देखे करके। सिंपल है साथ ही आप अपने मोबाइल पर भी ये जो वेबसाइट दिख रही है join Indian army dot in की, यहाँ पर आइएगा, वहाँ पर ये देखिएगा। फिर यहाँ पर आप के ऑप्शन दिख-, दिखेगा we all करके, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो ये आपको दिख रहा होगा दोस्तों, how to be command enter exam May तीस दो हज़ार इक्कीस for soldier G D, soldier technical, soldier, soldier technical eight twelve, eight और टेंथ का जो पेपर था, सोल्जर नर्सिंग और सोल्जर क्लर्क का और सोल्जर फार्मा, ये सब इतने पेपर आपके होने थे तीस तारीख को, तो इसको सबको साथियों पोस्टपोन कर दिया गया है। ये तीन मई की न्यूज़ थी साथियों, तो ये आपका पोस्टपोन कर दिया गया है। आप अपने मोबाइल पर भी देख सकते हो साथियों। आप सभी के लिए बहुत दुख की बात भी है कि आपका ये पोस्टपोन हो गया है। कोविड नाइन्टीन के चलते सभी एग्ज़ाम और सभी रैलियों को पोस्टपोन कर दिया जा रहा है। साथियों, एक तो आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है, आपको टाइम मिल रहा है तैयारी करने का, आपको मौका भी है कि आप अब सौ परसेंट आप आर्मी सिलेक्शन ले सकते हो करके, तो आपके पास एक सुनहरा मौका भी है साथियों। अच्छे से तैयारियाँ कीजिए, अच्छे से ज़्यादा मार्क्स लाइए और indian army की अंडर आर्मी में आप सेलेक्ट हो जाइए। ठीक है साथियों, तो जैसे ही यदि इसका कोई अपडेट आता है इसका पेपर का कि दोबारा इसकी डेट आती है, तो मैं आपको इसका नोटिफिकेशन दिखा दूंगा कि इसकी डेट आ गई करके, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा कि इसका जो है नोटिफिकेशन आ गया है। तो अभी तो ये भर्ती पोस्टपोन कर दी गई है, मतलब साथियों इसका जो पेपर होना था तीस मई को वो पोस्टपोन हो गया है। जैसे ही कोई न्यू डेट आती है तो मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा और आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा कि इसकी न्यू डेट आ गई है करके, मैं आपको बता दूंगा। ठीक है साथियों, जब तक के लिए तैयारी करिए, जल्दी इसकी डेट आ जाएगी। आप जब तक अपने फुल तैयारियां कर लीजिए और जैसे ही पेपर होगा तो आप उसमें से जल्दी से सिलेक्शन पा लीजिए। ठीक है साथियों, तो साथियों आई, I hope कि आपको वीडियो पसंद आई हो। तो अभी आपने हमारे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि ऐसी वीडियो की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। साथियों, अब मैं आपके लिए जल्दी indian army के पेपर भी लेकर आऊँगा अपनी यूट्यूब चैनल पर, तो आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत से लोगों को ये पता नहीं होता है कि indian army का पेपर कैसा आता है। तो मेरे पास सभी ओरिजिनल पेपर रखे हुए हैं, आर्मी से रिलेटेड पूरे ही ट्रेड के पेपर हैं, तो उसके वीडियो में आप कल से आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। ठीक है साथियों, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जैसे ही कोई indian army को उस अपडेट आती है कि कोई भी रैली आती है या फिर कोई भी एग्ज़ाम की डेट आती है, या रिलेशन भर्ती हो, टीए भर्ती हो या A R O, Z, Z R O की भर्ती हो, जैसे ही कोई भर्ती आती है तो मैं आपको जल्दी अपडेट दे दूंगा। जब तक के लिए Jai Hind, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए।